नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम कुछ विज्ञान से संबंधित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए जिन प्रश्नों को हम यहाँ डिस्कस करेंगे उनको यहाँ शुरू कर लेते हैं। तो जो हमारा प्रश्न है कि न्यूटन के गति का पहला नियम जाना जाता है, तो न्यूटन के जो गति का पहला नियम है वह किस और दूसरे नाम से जाना जाता है, यह हमें इस प्रश्न में बताना है। ठीक है, ऑप्शन ए है गुरुत्वाकर्षण, ऑप्शन बी है जड़ता का नियम, ऑप्शन सी है संवेग के संरक्षण का नियम और ऑप्शन डी है ऊर्ध्वाधर गति। तो इसका जो सही आंसर है वह है जड़ता का नियम, यानी जो न्यूटन की गति का पहला नियम कहलाता है वह जड़ता का नियम कहलाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि न्यूटन के गति के प्रथम नियम को हम जड़त्व या जड़ता का नियम भी कहते हैं और इस नियम के अनुसार प्रत्येक पिंड तब तक अपनी विरामावस्था अथवा सरल रेखा में एक समान गति की अवस्था में रहता है जब तक कोई बाह्य बल उसे अन्यथा व्यवहार करने के लिए विवश नहीं करता। यानी कि अगर कोई पिंड रुका हुआ है तो वो रुका रहेगा, या कोई पिंड चलायमान है तो वो चलता रहेगा तब तक जब तक कि इसको रोकने या चलाने के लिए कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। ठीक है, कोई भी फोर्स ना लगाया जाए तब तक वो अपनी पिंड स्थिति को परिवर्तित नहीं करता है। आगे बढ़ते हैं कि साधारण यंत्र किसी व्यक्ति की क्या सहायता करता है। ठीक है, कोई भी सिंपल मशीन होती है जिसको हम साधारण यंत्र बोलते हैं, वह किसी व्यक्ति की क्या सहायता करता है ये बताना है। ऑप्शन ए है कम काम करने में, ऑप्शन बी है कम बल का प्रयोग करके भी उतनी ही मात्रा में काम करने में, ऑप्शन सी है उतनी ही मात्रा में काम तेजी से करने में, ठीक है, और ऑप्शन डी है उतनी ही कम मात्रा में काम धीरे धीरे करने में। तो इसका जो सही आंसर है वह है कि कम बल का प्रयोग करके उतनी ही मात्रा में काम करने में, यानी बल कम लगेगा और उतनी ही मात्रा में काम हो जाएगा। यह काम है एक सिंपल मशीन का। आगे बढ़ते हैं कि एक व्यक्ति एक संवेदनशील तराजू पर खड़ा है, यदि वह गहरी सांस अंदर लेता है तो तराजू की रीडिंग पर क्या असर होगा। ठीक है, कोई भी व्यक्ति है एक तराजू पे अगर खड़ा हुआ है तो हमें ये बताना है कि अगर वह गहरी सांस अंदर लेता है तो तराजू की जो रीडिंग रहेगी उस पर क्या असर पड़ेगा, ये हमें बताना है। ऑप्शन ए है बढ़ेगी, ऑप्शन बी है घटेगी, ऑप्शन सी है रीडिंग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा और ऑप्शन डी है कि वह बढ़ेगी या घटेगी यह वायुमंडलीय दाब पर निर्भर करेगा। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए कि रीडिंग क्या होगी, रीडिंग उसकी बढ़ेगी। अब क्यों बढ़ेगी उसको देख लेते हैं कि व्यक्ति के गहरी सांस लेने में तराजू की रीडिंग बढ़ेगी, अर्थात तराजू द्वारा व्यक्ति का वजन अधिक दर्शाया जाएगा। क्यों दर्शाया जाएगा? क्योंकि जो एक लीटर वायु होती है वह 1.225 ग्राम वजनी होती है, अतः एक लीटर वायु अंदर खींचने पर व्यक्ति का वजन 1.225 ग्राम बढ़ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि जो वॉशिंग मशीन होती है इसके जो कार्य करने का सिद्धांत है वह किस सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है, जो वॉशिंग मशीन है वह किस सिद्धांत पर कार्य करती है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए है अपकेंद्रण, ऑप्शन बी है अपोहन, ऑप्शन सी है उत्क्रम परासरण और ऑप्शन डी है विसरण। तो इसका जो सही आंसर है वह है अपकेंद्रण, यानी ऑप्शन ए इसका सही है। आगे बढ़ते हैं कि वह प्रतिक्रिया बल जो परिमाण में अभिकेंद्रीय बल के बराबर होता है परंतु जिसकी दिशा अभिकेंद्रीय बल के विपरीत अर्थात केंद्र से बाहर की हो की ओर होती है, अपकेंद्रीय बल कहलाता है। ठीक है, ऐसा बल कि जिसकी दिशा केंद्र से बाहर की ओर होती है और जो अभिकेंद्रीय बल के बराबर होता है उसे हम अपकेंद्रीय बल कहते हैं। और जो कपड़ा साफ करने की मशीन यानी वॉशिंग मशीन है और जो दूध से मक्खन निकालने की मशीन है, यह अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर ही कार्य करती है। आगे बढ़ते हैं कि जो प्रक्षालन मशीन है की कार्य प्रणाली का सिद्धांत है। ठीक है, प्रक्षालन मशीन जो दूध से क्रीम अलग होती है, यह मशीन किस सिद्धांत पर काम करती है? तो यह भी अपकेंद्रीकरण के सिद्धांत पर कार्य करती है। आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है। ठीक है, सदिश नहीं है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए है विस्थापन, ऑप्शन बी है वेग, ऑप्शन सी है बल और ऑप्शन डी है आयतन। तो इसका जो सही आंसर है वह है आयतन, यानी आयतन जो है यह सदिश राशि नहीं है। कैसी राशि है? यह एक अदिश राशि है। ठीक है, यह एक अदिश राशि है। तो अब अदिश है तो ए विस्थापन, वेग और बल, ये तीनों कैसी राशि हैं? ये तीनों की तीनों सदिश राशियां हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं कि वे राशियां जिनको व्यक्त करने के लिए दिशा एवं परिमाण दोनों की आवश्यकता होती है सदिश राशियां कहलाती हैं, और जिन राशियों को व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है दिशा की नहीं, उन्हें अदिश राशियां कहते हैं। ठीक है, तो सदिश और अदिश का यही अंतर है कि सदिश के लिए हमें दिशा भी चाहिए और परिमाण भी चाहिए, और जो अदिश होती हैं उसके लिए हमें केवल परिमाण चाहिए और दिशा नहीं चाहिए। ठीक है, तो जो बल, वेग, विस्थापन, त्वरण, संवेग होता है और जो आवेग, ये सारा का सारा क्या है, ये सारी सदिश राशियां हैं, जबकि जो आयतन है वह एक अदिश राशि।
आगे बढ़ते हैं कि जो बल है वह किसका गुणनफल है, ठीक है। बल होता है, बल को हम एफ से डिनोट करते हैं, फोर्स से, यह किसका गुणनफल है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए है द्रव्यमान और वेग का, ऑप्शन बी है द्रव्यमान और त्वरण का, और ऑप्शन सी है भार और वेग का, ऑप्शन डी है भार और त्वरण का। तो जो बल होता है यह द्रव्यमान और त्वरण इन दोनों का गुणनफल होता है, ठीक है। जो बल होता है यह द्रव्यमान और त्वरण इन दोनों का गुणनफल होता है, ठीक है। तो बल वह धक्का या खिंचाव है जो एक वस्तु द्वारा दूसरी वस्तु पर आरोपित किया जाता है, और बल बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुणा त्वरण, यानी F equal M into A होता है। आगे बढ़ते हैं कि ऊर्जा संरक्षण से आशय है, ठीक है, ऊर्जा संरक्षण से क्या आशा है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए है ऊर्जा का सृजन और विनाश होता है, ऑप्शन बी है ऊर्जा का सृजन हो सकता है, ऑप्शन सी है ऊर्जा का सृजन नहीं हो सकता है परंतु विनाश हो सकता है, और ऑप्शन डी है ऊर्जा का ना तो सृजन हो सकता है और ना ही विनाश। तो इसका जो सही आंसर है कि जो ऊर्जा होती है उसका ना तो सृजन हो सकता है और ना ही उसका विनाश हो सकता है। आगे बढ़ते हैं कि हवाओं में ऊर्जा होती है, ठीक है, जो हवा होती है उसमें कौन सी ऊर्जा होती है। ऑप्शन ए केवल स्थितिज, ऑप्शन बी केवल गतिज, ऑप्शन सी विद्युत और ऑप्शन डी स्थितिज और गतिज दोनों। तो इसका जो सही आंसर है वह है केवल गतिज, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। आगे बढ़ते हैं कि जो बहती हुई हवा है इसमें केवल गतिज ऊर्जा होती है, ठीक है, और हवाओं की गतिज ऊर्जा को ऊर्जा के अन्य रूपों जैसे कि विद्युत ऊर्जा या यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं कि जो वायु शक्ति यानी विंड पावर होता है में ऊर्जा का कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है। ऑप्शन ए है गतिज ऊर्जा, ऑप्शन बी है स्थितिज ऊर्जा, ऑप्शन सी है सौर ऊर्जा और ऑप्शन डी है विकिरण ऊर्जा। तो इसका जो सही आंसर है वह है गतिज ऊर्जा, ठीक है। तो बहती हुई वायु से उत्पन्न की गई ऊर्जा को क्या कहते हैं, पवन ऊर्जा कहते हैं। और जो पवन ऊर्जा है इसका उत्पादन हवादार स्थानों पर होता है, ठीक है। और जो इसको गतिज ऊर्जा को हम यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, ठीक है। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।